नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं होली के कुछ खास बातें, कुछ ऐसे चमत्कारी उपाय जिसे यह कर लेने से सात पुष्टि बैठकर खाएंगे। जी हाँ दोस्तों, और सारी परेशानियां अग्नि में होगी भस्म। होली के दर्शकों को ढेर सारी शुभकामनाएं। दोस्तों, होलिका दहन के समय बहुत सारे प्रयोग किए जाते हैं। अब हम सिंपल तरीके से प्रयोग बताएंगे। अपनी मन्नत के अनुसार ये प्रयोग आप जरूर करें, लेकिन कुछ बातों का ध्यान भी रखें। होलिका दहन के समय कुछ विशेष गलती न करें, कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना जरूरी है। आइए दोस्तों, हम बिना समय गवाए हम बताने वाले हैं। आइए दोस्तों, हम बिना समय गवाए बताते हैं। लेकिन दोस्तों, इस वीडियो को जो भी देख रहे हैं या फिर या दोस्तों यह वीडियो को जो भी देख रहे हैं, अभी तक जो भी इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। और दोस्तों, राधे कृष्ण के जो भी भक्त हैं कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्ण राधे जरूर लिखें। दोस्तों, भगवान विष्णु ने जब नरसिंह का अवतार लेकर भक्त प्रहलाद की रक्षा की थी, तब से होलिका त्यौहार मनाने की परंपरा सदियों से चली आ रही है। और होली का पर्व दो दिन मनाया जाता है। पहले दिन होलिका दहन होता है और दूसरे दिन रंग वाली होली खेली जाती है। वैसे तो दोस्तों, हम भारतीय नौ समरस्त की बातें करें तो जिस दिन फाल्गुन की पूर्णिमा है, होलिका दहन इस दिन इस साल का अंत होता है और रंग वाली होली मनाई जाती है। और दोस्तों, उस दिन से नया वर्ष का आरंभ होता है, यानी खुशियां मनाकर हम साल की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, इस बार होलिका दहन 17 मार्च को है और होली का महापर्व 18 मार्च को है। दोस्तों, रंगों वाली होली के दिन कुछ करने का दिन है, कुछ खास बातों का भी ध्यान रखना जरूरी है, नहीं तो दोस्तों जीवन में परेशानियां आ जाएगी। तो दोस्तों, वह कौन सी बातें हैं जिसका ध्यान रखना चाहिए? सबसे पहले दोस्तों, होली का दिन किसी को उधार नहीं देना चाहिए, या फिर पैसा हो या फिर कोई भी घर से सटीक सामान हो। दोस्तों, इस दिन पैसे को लेन देन करने से घर में पूरे साल धन की कमी आपको महसूस होगी, आर्थिक तंगी होगी, ऐसे बहुत प्रकार की समस्या से जूझना पड़ेगा। आपको बता दें, इसीलिए दोस्तों इन बातों का आप अवश्य ध्यान रखें, नहीं तो माता लक्ष्मी आपसे रूठ जाएंगे। तो दोस्तों, होलिका दहन की रात या फिर दिन में पैसे उधार किसी को भी ना दें। इस दिन टोने टोटके करते हैं, इसीलिए दोस्तों पैसे उधार ना दें। दोस्तों, होली के दिन लोग बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि टोने टोटके करते हैं, तांत्रिक क्रियाएं करते हैं, टोटके के लिए प्रसिद्ध है होली।
इसलिए दोस्तों ध्यान रखें कि घर का कोई भी सामान हो, हर हालत में किसी को नहीं दें। और दोस्तों उस दिन आपको कोई भी सफ़ेद चीज़ या मिठाई हो या फिर सफ़ेद कपड़ा हो तो वह कपड़ा को या मिठाई को कभी नहीं खाएं। आप घर की चीज़ खा सकते हैं, लेकिन बाहर का दिया हुआ चीज़ उस दिन नहीं खाएं, तो ही आपके लिए अच्छा होगा। दोस्तों होलिका दहन के दिन यह एक कार्य कर लेंगे तो आपके घर के सारे पुष्टि बैठकर खाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आप यह एक चीज़ अग्नि में भस्म कर देंगे तो आपके घर में धन की वर्षा होने लगेंगे। दोस्तों उस दिन वर्ष भर में आने वाली त्रिराशियों में से एक होली की रात्रि भी है, जिसमें किए गए सभी धार्मिक अनुष्ठान, मंत्र जाप, पाठ आदि सिद्ध अनुच्छन्न हो जाते हैं, जिनका फल जीवन पर्याप्त कर्ता के पर्याप्त होता है। दोस्तों इस होली की अग्नि में अपनी सभी शारीरिक, मानसिक व्याधि, किसी प्रकार की सफलता में रुकावटें, आर्थिक कष्ट, अला एवं सभी बाधाओं का नाश करने के लिए एक सरल एवं प्रभावशाली उपाय है, जिसे कोई भी आसानी से कम खर्च में करके अपनी सभी बाधाओं को होली की अग्नि में भस्म करके जीवन को सुगम बना सकते हैं। दोस्तों इस प्रयोग को करते समय शुद्धता, पवित्रता का विशेष ध्यान रखें। गोपनीयता इस प्रयोग की सफलता के लिए अति आवश्यक है। बिना किसी को बताए यह क्रिया करनी चाहिए। दोस्तों इसके लिए होलिका दहन के पूर्व स्नान शुद्ध स्वस्थ वस्त्र धारण कर एक श्रीफल अपने एवं परिवार के सदस्यों के ऊपर से सात बार घड़ी की सुई की दिशा में उतारें। यदि किसी सदस्य को अधिक परेशानी है तो उनके लिए अलग से श्रीफल उतारें। अपने अभिष्ट देवता का ध्यान करके अपनी समस्याओं को उन्हें बताकर श्रीफल होलिका में डाल दें। और दोस्तों 250 ग्राम सरसों का दाना चारों तरफ घुमा के उसमें डाल दें एवं होलिका की सात प्रदक्षिण करके परेशानी दूर करने की प्रार्थना एवं अपने एवं परिवार के लिए स्वास्थ्य, यश, दीर्घायु, धन लाभ आदि की कामना करके हाथ जोड़कर प्रणाम करें। और दोस्तों घर आकर अपने इष्ट देव को प्रणाम करें तथा घर के सभी बड़े बुजुर्गों से आशीर्वाद लें और भगवान को फल, मिष्टान आदि का यथाशक्ति भोग लगाकर स्वयं ग्रहण करें। दोस्तों इस प्रयोग के कर्ता को उस दिन किसी प्रकार का नशा या मांसाहार का प्रयोग नहीं करना चाहिए। दोस्तों इस प्रयोग के प्रभाव एवं भगवान की कृपा से सारी समस्याएं जो आपके जीवन में है वह होली के अग्नि में स्वाहा हो जाएगी तथा आपका जीवन सरल और सुगम एवं समृद्धिशाली हो जाएगी।
दोस्तों, पुराणों में एक प्रचलित कथा के अनुसार राजा हिरण्यकश्यप ईश्वर विरोधी थे, किंतु उनका पुत्र प्रहलाद ईश्वर का अनंत भक्त था। पिता के मना करने पर भी वह भगवान में आस्था रखता था। अतः उसे मरवाने के लिए राजा ने अपनी बहन होलिका को अपने पुत्र की गोद में लेकर जलती लकड़ियां पर बैठ प्रहलाद को भस्म करने के लिए कहा। दोस्तों, होलिका को देवताओं से वरदान मिला था कि वह आग से नहीं जल सकती है, किंतु भगवान ने भक्त प्रहलाद की रक्षा की और गलत कार्य करने वाली होलिका अग्नि में जल गई। तब से प्रतिवर्ष होलिका दहन किया जाता है एवं एक दूसरे को रंग लगाकर प्रसन्नता व्यक्त की जाती है। दोस्तों, होली के दिन यह उपाय करने से आपकी इच्छा पूर्ण होंगे। दोस्तों, यदि किसी का पति दूसरी महिला के संपर्क में रहता है या फिर आपको किसी को अपने वश में करना है तो आप होली पर उपरोक्त सामग्री अर्पित करें एवं सात बार होली के जलती आग की परिक्रमा करें। परिक्रमा करते समय एक गोमती चक्र और उसके नाम लेकर आग में डाल दें। ऐसा करने से महिला का पति उसके पास वापस लौट आएगा। दोस्तों, यदि आपको ऐसा प्रतीत होता है कि किसी ने आपके ऊपर तांत्रिक प्रयोग करवाया है या फिर आपके घर में धन दौलत की परेशानियां हो रहे हैं और या फिर आपके परिवार में शांति नहीं है, तो दोस्तों आप होली दहन के समय देसी घी में दो लौंग, एक बतासा, एक पान का पत्ता और थोड़ी सी मिश्री, इन सभी वस्तुओं को होली जलने वाली आग में डाल दें। अगले दिन होली राख को चांदी के ताबीज में भरकर गले में धारण करने से तांत्रिक प्रभाव क्रियाएं दूर हो जाएंगे और आपके सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगे, धन दौलत की भंडार हो जाएंगे और आपके घर में परिवार सभी लोग सुख शांति जैसे रहने लगेंगे। और दोस्तों, यदि व्यक्ति आपका लिया हुआ धन वापिस नहीं कर रहा है तो आप होली जलने वाले स्थान पर अनार की लकड़ी से उसका नाम लिखकर होलिका माता से अपने धन वापसी का निवेदन करते हुए उसके नाम पर हरा गुलाब छिड़क दें। इस उपाय से आपका धन मिल जाएगा। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में राधे राधे जरूर लिखें। धन्यवाद।